नमस्कार, स्वागत है आपका JJN News में। मैं हूं आपके साथ Mohammad Uvesh. आज पूरे देश में कोविड के साथ साथ ओमिक्रॉन भी अपने पैर पसार रहा है, जिससे बचने के लिए डॉक्टर्स और प्रशासन कोविड गाइडलाइन के पालन करने की सलाह दे रहे हैं। वहीं जनता को लगातार मास्क लगाने के लिए प्रेरित किया जा रहा है, लेकिन जनता में corona वायरस को लेकर कोई भी भय देखने को नहीं मिल रहा है। corona से देश में लाखों लोगों की जान जाने के बाद भी बड़ी संख्या में अभी भी लोगों के चेहरे पर मास्क देखने को नहीं मिल रहे हैं। इससे लग रहा है कि लोगों में corona और ओमिक्रॉन को लेकर कोई डर नहीं है। लोग सड़कों पर बिना मास्क के झुंड बनाकर घूमते हुए नजर आ रहे हैं, जो अपने साथ साथ अन्य लोगों के जीवन के साथ भी खिलवाड़ कर रहे हैं।
मास्क लगाना ज़रूरी है। अगर आप घर के बाहर निकले तो मास्क लगा के निकलिए, कोई अगर नहीं काम है तो घर में रहिए।
ऊपर मैं संदेश देना चाहूँगा कि मास्क ज़रूर लगाए, घर से बाहर निकले, बाहर निकलते वक्त भी मास्क ज़रूर लगाइए।
कहना चाहूँगा, जिस तरह से कोविड अपने नए नए रूप बदल रहा है, उससे धीरे धीरे खतरा बढ़ता जा रहा है। तो हम सबसे यही अपील करेंगे कि सब लोग मास्क लगाएं और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें।
मैं तो लोगों को यही कहूँगा कि मास्क लगाना ज़रूरी है, क्योंकि इस समय जो जिस तरह से ये ओमिक्रॉन का खतरा बढ़ता जा रहा है, अगर हम जागरूक होंगे तो इसको रोका जा सकता है।
तो रुद्रपुर से एक खास खबर आपके लिए भेजी थी हमारे सहयोगी Deepak Kukreja ने। और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए JJN News और हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।